हलो दोस्तों प्रफास किचन में आप लोगों का स्वागत है चलिए दोस्तों आज मैं आपको ब्रेड क्रम्स बताना बता सिखा रही हूँ जो घर में आसानी से बन जाता है लेकिन एक चीज और मैं बताऊंगी कि अगर मैं ब्रेड नहीं है मेरे पास तो मैं क्या करूं यह द प्रेट क्रम्ज कैसे बनाना है यह मैंने ब्रेट को अच्छे से एकदम सेक लिया है देखिए इदम करारी हो गई है यह इसके बाद मैं एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें पीसीए देखिए हमकिता देले लिया है तो तोरके डाल देंगे के सबस्क्राइब यदेफिए जाते हैं कि मेरे बट्रोब पिंदर आभाशने तो आपको यह भी बता रही हो जब में पास ब्रेट नहीं है तो मैं किसी से क्रम्स बनाती हूं और वह भी ब्रेट की जगह ही काम करेगा तो चलिए उससे भी आपको बताते हैं इसको बावल में निकाल लेते हैं यह देखिए कितना बढ़िया बना है इसे जार में यह हम ने जो रोटी ली थी यह देखिए एकदम करारी होनी चाहिए यह देखिए एकदम टड़ी होनी चाहिए यह मुलायम नहीं सिद्वmeklor रहेगी कंडी यह चाहिए यह देखिए यह बावल में निकाल रहे हैं मैंने एक ही रोटी ली थी आप तो भी रोटी आप बना सकते हैं यह देखिए यह क्या इंतर हैं कुछ भी आंतर नहीं है चाहे ब्रेट से बनाईए या रोटी से बनाईए तो ये दोस्तों देखिए कितना असान है ये ब्रेट का है और ये रोटी का है तो आप बड़े आराम से अगर आपके पास ब्रेट नहीं है तो आप जो है अच्छे से रोटी से बना सकती है कोई भी दिक्कत नहीं है इसको ब पूलेगा अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा ज़ोंकि सब के पास नहीं होता इसलिए मैंने सुचा चलो इस थोड़ा सा मैं अलग तरीके से बताती हूं ताकि सभी लोग ठीस बना सके कभी कि इसा के तो इसलिए मैंने आज ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाया है तो चलिए दोस्त इंज्वाय करिए और घर में आसानी से ब्रेड क्रम्स और रोटी क्रम्स दोनों आसानी से बनाए गुड देर थाइंक्यू